2024 का चुनाव जिस तरह से एक निर्णायक चुनाव के रूप में सभी राजनीतिक दल देख रहे हैं, वहीं आज अमित शाह ने जिस तरह से इटावा में आकर रैली कर सीधे सीधे निशाना सैफई परिवार पर जो किया है, उस पर सीधे उन्होंने कहा है कि पूरा चुनाव परिवार ही चुनाव लड़ रहा है और पीडीए की बात समाजवादी पार्टी करती है। किस तरह से भारतीय जनता पार्टी सोचती है, मैं आपको दिखाऊं कि यहाँ सदर विधायक सरिता भदौरिया के साथ साथ वो पुराने भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं जो एक समय में जब समाजवादी पार्टी की सरकार हुआ करती थी तो सीधे उनसे सीधे सीधे चुनावी जंग किया करते थे। तो सबसे पहले तो मैं विधायक सरिता भदौरिया जी से पूछूंगा, जिस तरह से आज अमित शाह की रैली हुई है, इससे पहले किसनी में रैली हुई है, तो जो मैनपुरी जो एरिया है, डिम्पल यादव चुनाव लड़ रही हैं, उनकी छोटी बेटी भी चुनाव में है, उनकी बहन जो कर्नल है वो भी, और ससुर से चचिया ससुर से लेके पति भी, एक तो डिम्पल के लिए लगे हैं, उधर वो सीधे सीधे भारतीय जनता पार्टी घेर रही है, किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, एक तरफ परिवार के लोग चुनाव प्रचार कर रहे हैं और दूसरी तरफ पूरे देश के लोग चुनाव कर रहे हैं, जहां आदरणीय मोदी जी, आदरणीय अमित शाह जी, आदरणीय योगी जी, राजनाथ जी, सारे लोग मिलकर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों को जिताने की बात कर रहे हैं। और जो संकल्प भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने लिया है कि हम इस बार 400 पार करेंगे, उसको सार्थक करने के लिए सारी पार्टी मिलकर प्रयास कर रही है। और एक तरफ कुछ परिवार के लोग कर रहे हैं, तो जब परिवार के लोग ही एक राजनीतिक दल में काम कर रहे हैं तो उतने ही लोग चुनाव प्रचार में भी लगे हैं।
आप चूंकि इटावा से आपने राजनीति की और इटावा भी पहले सपा अपना गढ़ कहती थी, झंडा यहाँ आपकी पार्टी ने पहले गाड़ा, यहाँ दो बार से आपने सांसद और दो बार लगातार विधायक आप यहाँ से हो रहे हैं, तो किस तरह से देखते हैं जिस तरह पूरा परिवार लगाया? आपको मैं देखता हूँ मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र में भी आप लगातार दौरे कर रही हैं, इधर कन्नौज क्षेत्र में भी आप लगातार कर रहे हैं, किस तरह से क्या मायने आपको दिखाई पड़ रहे हैं जो परिवार पूरा लगा हुआ है?
देखिए, परिवार में उतने ही लोग रह गए हैं जितने लोग चुनाव प्रचार कर रहे हैं और वो सारे लोग चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए पीडीए का तो कोई मतलब नहीं है। और पीडीए शब्द मुझे लगता है कि माननीय अखिलेश जी के मुंह से अब अच्छा भी नहीं लगता है, क्योंकि उन्होंने पीडीए का मतलब ही समाप्त कर दिया। उनका पीडीए का मतलब है परिवार डेवलपमेंट अथॉरिटी।
अच्छा,
डिम्पल जी खुद, उनके भतीजे, अब पीडीए की बात कहाँ कर रहे हैं, कहाँ और जातियों के लोग चुनाव लड़ रहे हैं।
नहीं, जिस तरह से योगी जी का भी दौरा हुआ, गृह मंत्री जी का भी अभी दौरा हुआ, उससे पहले रक्षा मंत्री जी भी, सीधे सीधे परिवार को आड़े हाथ लिया जा रहा है, वो किस तरह से और क्या ये है पूरा इसका?
देखिए, केवल परिवार के लोग रह गए हैं, नाव डूब रही है और पूरी भारतीय जनता पार्टी, पूरे सभी देश के बड़े नेता लगे हैं। और मुझे लगता है कि इस बार जो हमारा संकल्प है वो परिवारवादी व्यवस्थाओं से ऊपर उठकर देश के लोग राष्ट्रवाद के लिए वोट करेंगे, राम मंदिर के लिए वोट करेंगे।
समाजवादी पार्टी कहती है मंदिर कोई मुद्दा ही नहीं है और वो सीधे सीधे जो लोग हैं वो बेसिक विकास को लेकर वोट करें।
ये बात सही है, मंदिर मुद्दा नहीं है, क्योंकि उन्होंने चंबल के पुल पर दीवार बनाई थी और राम भक्तों को रोकने का भी प्रयास किया था और फिर लगातार इस बात का प्रयास कर रहे हैं कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण नहीं हुआ। उनके लोग तो पूछ रहे थे कि रामलला टेंट में है, तारीख बताएं। जब हमने तारीख 22 जनवरी बताई और अयोध्या में राम मंदिर में राम जी की प्राण प्रतिष्ठा हुई, तो अब उनके पास कुछ कहने के लिए नहीं बचा है। तो अब राम मुद्दा नहीं है, राम मुद्दा निश्चित नहीं है राजनीति।
एक तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी सीधे सीधे कह रही है कि दबाव दे दे कर पार्टी में लोगों को लाया जा रहा है, मतलब यादव नेताओं को भी लाया जा रहा है।
देखिए, कोई किसी को दबाव में राजनीति नहीं करा सकता है, ना किसी की भावनाओं के साथ दबाव में खेल सकता है। लोग स्वेच्छा से आ रहे हैं।
मैनपुरी क्षेत्र के लिए बता रहे हैं, मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र जैसे जसवंत नगर में भी मेरे साथ अभी पीछे दिखाई भी पड़ रहे हैं सचिन यादव और जो जिला पंचायत सदस्य, और लोगों को पार्टी तोड़ रही है।
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। सचिन यादव समाजवादी पार्टी में बहुत घुटन महसूस कर रहे थे और खुली हवा में आज सांस ले रहे हैं और कमल के लिए काम कर रहे हैं। सचिन यादव सहित सभी ऐसे कार्यकर्ताओं का, नौजवानों का स्वागत है जो राष्ट्र के लिए एक अपनी आहुति देने के लिए आगे बढ़कर आए हैं और भारत दुनिया के देशों का।
आम आदमी पार्टी कहती है वॉशिंग मशीन है BJP, यहाँ जो भी जाएगा क्लीन होकर आएगा,
आम आदमी पार्टी क्या कहती है अब वो कहने लायक नहीं है। जेल के अंदर से कुछ भी कह सकते हैं, तो कहना उनका काम है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी वॉशिंग मशीन नहीं है। भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र के निर्माण का काम कर रही है और जो राष्ट्र निर्माता है, जो राष्ट्र के लिए काम करना चाहते हैं, ऐसे नौजवानों को आगे लाकर उनको फ्रंट पर लाने का काम।
आगे लाकर काम। मेरे साथ सचिन यादव भी हैं। आप पार्टी अभी आपने हाल में ही ज्वाइन किया, जिला पंचायत सदस्य, किस तरह से देखते हैं?
जी, आप तो देख रहे हैं, माननीय विधायक जी ने अभी बताया आपको कि भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र के लिए काम कर रही है, लगातार विकास की भी बात करती है। तो इस बार आप देख रहे हैं कि इस बार मोदी जी की आंधी है पूरे देश में, और अब की बार 400 पार का जो नारा दिया है उसे जनता सार्थक करने के लिए अपना प्रयास और अपना आने वाले 13 तारीख को इटावा में और 7 तारीख को मैनपुरी लोकसभा में अपना कमल वाला बटन दबा करके लोग मोदी जी के कमल, बिल्कुल दबाव नहीं है, मैं बहुत खुली हवा महसूस कर रहा हूँ, बहुत।
तो दबाव की कोई बात नहीं है, खुले हैं। क्या नाम है आपका?
विनोद दुबे मेरा नाम है, इटावा विधानसभा का प्रभारी है।
अच्छा, किस तरह की हवा है अब ये आज जो रैली वैली हो रही है?
यहाँ हवा आपने देखा होगा, आज इतनी प्रचंड धूप में, इतनी प्रचंड गर्मी में जनता का जो उत्साह आप देख रहे थे पूरा।
अच्छा, जनता का उत्साह है। तो ये देखा आपने, ये जनता जनार्दन है, नेता है, विधायक है, सब अपनी अपनी बात कहते हैं। अब निर्णय तो जनता को ही सुनाना है। जिस तरह से मैनपुरी के लिए 7 तारीख को मतदान है और वहीं 13 तारीख को इटावा लोकसभा में जनता अपना जो निर्णय है वो ईवीएम में करा देगी कैद।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।